अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ MAHA और आपको अपने चैनल MAHA's MAKEUP STUDIO पे वेलकम करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त alovera soap, जो मैं आपको इस वीडियो में बनाना बताऊँगी। वीडियो स्किप मत कीजिएगा और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। सोप बनाने के लिए जस्ट आपको चाहिए टू इंग्रेडिएंट्स। आपको चाहिए टू एलोवेरा के गंदल, जिनमें जो मोटे हो, जिनमें गूदा ज़्यादा हो। आपने क्या करना है, उन्हें अच्छे से वॉश करके आपने उसके साइड वाले कांटे जो है वो किसी भी नाइफ़ की मदद से निकाल लेने हैं और इन्हें इसी तरह से क्यूब्स में कट कर लेना है। आपने एलोवेरा के वो गंदल लेने हैं जिनमें गूदा ज़्यादा हो, क्योंकि उनमें जो एलोवेरा की प्रॉपर्टीज़ हैं वो ज़्यादा होंगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त एलोवेरा का सोप आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब आपने इन कटे हुए क्यूब्स को एक मिक्सर में डाल के बारीक पीस लेना है, इनका पेस्ट बना लेना है और बारीक पेस्ट बनाना है ताकि उनमें पल्प जो है वो बाकी ना रह जाए। सेकंड नंबर पे चाहिए होगा आपको एक ग्लिसरीन सोप, वन एंड हाफ आपने सोप लेना है। ये आपको किसी भी कॉस्मेटिक स्टोर से, किसी भी जनरल स्टोर से, किसी भी यूटिलिटी स्टोर से इजीली मिल जाएगा या आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। आपने वन एंड हाफ सोप लेना है क्योंकि ये बहुत ही नरम होता है तो ये नाइफ़ की मदद से जो है वो इजीली कट जाएगा। इस तरह बारीक बारीक क्यूब्स में काट लीजिए या आप इसे कद्दूकश भी कर सकते हैं। एक मेरे पास सोप यूज्ड में था तो वो आधा ही बच चुका था, इसीलिए मैंने एक न्यू ओपन किया और एक जो मेरे पास पहले से मौजूद था वही मैं इस वीडियो में इस्तेमाल कर रही हूँ। इस सोप का क्या करना है ये मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ और आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। सोप ऑलमोस्ट कट चुका है। अब आपने क्या करना है कि एक आप, आपको चाहिए एक पैन, उसमें आपने पानी डालकर बॉईल कर लेना है अच्छे से और डबल बॉयलर पे जो है वो आपने इसे मेल्ट करना है। आप किसी भी चीज़ में पानी ले सकते हैं और जिस पे आप इजीली एक शीशे का बाउल रख कर आप इसे सोप को मेल्ट कर सकें। आपने इसी तरीके से इसे मेल्ट करना है। आप किसी और तरीके से माइक्रोवेव में या डायरेक्ट जो है वो फ्लेम पे आप इसे मेल्ट नहीं कर सकते। ये आप बहुत ही ज़बरदस्त एलोवेरा का सोप जो है वो घर पर बनाकर ख़ुद तैयार कर सकते हैं। आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्किन पे आपको ख़ुद फील होगा, आपकी स्किन मॉइस्चराइज़ रहेगी, आपकी स्किन का पीएच लेवल जो है वो मेंटेन रहेगा, आपकी स्किन ग्लो करेगी, आपकी स्किन पे जितने भी स्कार्स हैं, निशान हैं, वो इसके इस्तेमाल से सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो जी हमारा सोप जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो मेल्ट हो चुका है। अभी हमने जो एलोवेरा का पेस्ट बनाया था हम इसे इसमें शामिल करेंगे और आपने इसे ज़्यादा देर बिल्कुल नहीं पकाना, आपने जस्ट एक से डेढ़ मिनट जो है वो पकाना है और आपका फ्लेम जो है वो लो टू हाई होना चाहिए। सिर्फ आप डेढ़ मिनट पकाएंगे ताकि जो है इसमें एलोवेरा की प्रॉपर्टीज़ हैं वो जल ना जाएं।
एक से डेढ़ मिनट इसे पकाने के बाद मैंने फ्लेम को बंद कर दिया और इसके बाद आपने चमचा जो है वो प्रॉपर हिलाते जाना है। अगर इसमें कोई पल्प रह जाए एलोवेरा का तो आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं। अगर आप निकालना चाहें तो इसे निकाल भी सकते हैं क्योंकि ये एलोवेरा का पल्प है, इसका कोई नुकसान तो है नहीं गाइस। इसके बाद चाहिए आपको एक मोल्ड। मोल्ड के अलावा आप कोई भी रबड़ वाला कोई भी कंटेनर या कुछ भी ले सकते हैं। मैंने इसे सोप की शेप देनी ही, देनी थी, इसीलिए मैं जो है वो ये वाला मोल्ड यूज़ कर रही हूँ। आपने सोप को ठंडा होने से पहले मोल्ड में जो है वो डालना है। इसके बाद इसकी झाग ख़त्म करने के लिए आपको चाहिए सिंपली एक हैंड सैनिटाइज़र जो मैं इस पर स्प्रे कर रही हूँ। एज़ you can see इससे जो है वो सोप के ऊपर आई हुई तमाम जो झाग होगी वो बिल्कुल बबल्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो झाग बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। झाग को ख़त्म करने के बाद आपने इसको फ्रीज़र में रख कर सोप को जो है वो सूखने का इंतज़ार करना है। इसके बाद हम सोप यूज़ भी करेंगे। तो जी गाइस, बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो एलोवेरा का सोप घर पर बनकर तैयार हो चुका है। ये सोप आपकी स्किन के लिए, आपकी बॉडी के लिए, जहाँ भी आप इसे फेस से लेकर ऑल ओवर बॉडी पे अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सोप है, ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ रखेगा। स्पेशली जो है वो इसे आप विंटर्स में यूज़ करें तो ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त ग्लो आपके फेस पर और स्किन पर देगा। आपको मॉइस्चराइज़र लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ साथ ये एलोवेरा में जो प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, एलोवेरा में हर एक चीज़ की, हर एक मर्ज़ की दवा है। इसे आप खाने में पका कर भी खा सकते हैं। तो अभी हम सोप यूज़ करके देखेंगे कि ये किस तरह से जो है वो हमारी स्किन पर वर्क करता है। थोड़ा सा स्किन को वेट कर लिया पानी से और ये देखें बहुत ही क्रीमी है ये, क्योंकि ये ग्लिसरीन सोप है तो ये आपकी स्किन में बिल्कुल झाग तो नहीं बनाएगा, लेकिन ये एक क्रीमी सा टेक्सचर आपकी स्किन के ऊपर देगा। आपने इसी तरह से इसको यूज़ करना है। आप इसे दिन में जब भी आप अपना फेस वॉश करें, आप आप नहाएं तो इस सोप का इस्तेमाल कीजिए। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।